जो आसानी से मिल जाता है वो हमेशा तक के लिए नहीं रहता है ये आपको भी पता है लेकिन जो हमेशा तक के लिए रहता है वो आसानी से नहीं मिलता तो इसका अगर आप निसकर्स निकालेंगे एक वर्ड में तो आपको ये लगेगा कि महनत करने के बाद जो सक्सिस जो कम् समस्ट को सब्सक्राइब करने के बाद के इनके वेबसाइट के जाकर डाउनलोट कर लिजेगा ठीक है और आपको class का timing मैं बता दू एक बार जो भी RRB Group D, RRB J E या NTPC के तयारी कर रहे हैं 19 के लिए जो math का class का timing है वो साम को 6 बजे, reasoning रात को 10 बजे और GS यानि GK रात को साब का रात को 8.30 बजे हो रहा है और ये current affair जैसे आपको मिल रहा है अब भी डेली सुबर में साड़े 4 बजे PDF के साथ और आज कवर करने वाले हैं हम लोग 14 नहीं 15 मार्च के important current affair जो आपके exam के point of view से बहुत जादा important रहने वाला है वो भी तत्थ के साथ तो देखते हैं पहला question हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है जो पहला question हमारे सामने निकल कर आ रहा है वो यह है कि किस देखने हाल ही में रविंद्र भार्ती जो संग्राले है कोलकाता में अच्छा एक question और जो रविंद्र भार्ती museum है ना वो कहां पर है तो वो कोलकाता में है उसको 22 लाग रुपय का दान देने की घोसना की है वो कौन सा देश है यह आपको बताना है तो यह जो देश है ना वो देश आपका जपान है और एक बाप मैं आपको बता दू यह जो पैसा दिया जा रहा है जो भी museum में जो cultural जो historical समान है न उसको और उसको अच्छा से उसको strength उसको और अच्छा से रखा जाए ना मरम्मद किया जाए इसके लिए जो Japan है वो 22 लाग रुपया दे रहा है कलकता की सरकार को ठिक है और Japan का जो रहधानी है वो क्या है टोकियो और वहाँ का मुद्रा क्या है तो जपानी सीन और वहाँ के राष्ट पती का नाम क्या है तो सीनोच एबे अगला जो प्रस निकल कर आ रहा है वो ये आ रहा है कि 2019 S.A.W. F.F. यानि South Asian Football Federation World Championship जो है का जो मेजबानी जो यानि जो होश्ट करने वाला है वो कौन सा देश्ट होश्ट करेगा या आपको बताना है तो सही अंसर है आपका नेपाल ठीक है और नेपाल के बारे में ज़्यादा नहीं बताऊगो कि आपको सबको पता है नेपाल का जो रसधानी है वो काटमांडू है और वहाँ पर जो मुद्रा इस्तमाल होता है वो होता है आपका नेपालिस रूपीज ठीक है चलो अगला जो प्रस्ते है अबारे सामने वो ये है विस अलोंपिक जो वर्ल्ड गेम्स है तो ज़र उन्निस का वो कौन सा देश्ट करेगा देखो होस्टिंग के उपर आपके एक्जाम में सवाल बनते हैं तो याद रखिएगा दो हजार उन्निस का जो अलोंपिक गेम है ना वो जो होस्ट करने वाला देश है वो सयूथ अरब एमिरिट यानि यूएई और एक बाप मैं बता दूँ जो इस अलोंपिक में दो जार उन्निस का जो टोटल देश जो भाग लेने वाले हैं वो दो सो देश भाग लेंगे और कितने खिलाड़ी रहेंगे तो जो टोटल खिलाड़ी रहेंगे वो रहेंगे आपका पच्छतर सो ठीक है और एवेई का जो करेंसी है वो क्या है वो है धिर्रम और वहाँ का राजधानी क्या है अबुधाबी और वहाँ के परसिडेंट यानि राष्टपती का नाम क्या है तो खलीफा भी जयद AI नयान चलो अगला जो प्रस निकल कर आ रहा है वो जोग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिल गया है यानि भोगोलिक संकेत का जो टैग है वो मिल गया है ये जो हल्दी है वो किस राज़ का इरोड है ये आपको बताना है तो ये है आपका तामिल नाडू का और तामिल नाडू का जो राजधानी ये वो क्या है चिन्नाई वहां के सियम कौन है ये और वहां के गवर्णर कौन है तो बनवारी लाग पुरोहित और आज का आपका सवाल है अगर आप डेली करेंट अफेर देख रहे हैं डेली प्रिडियाफ डाउनलोड कर रहे हैं तो आपक किस राजधा है जिस तरह हल्दी जो है वो तामिल नाडू का है तो सुपाड़ी किस राजधा है ये आपको कॉमेंट्स ने बताना है अगर आप डेली करेंट अफेर अच्छे से फॉलोग कर रहे हैं तो इसका एंसर आपनों जरूर दे हुए चलो अगला जो प्रस निकलकर हमारे पास आ रहा है वो ये आ रहा है राकेस मखीजा को हाल ही में किस बैंक के नए गैर करिकारी जो अध्याच है उनके रूप में निक्त जो है वो कर दिया गया है यानि नॉन इजुगेटिव चेयर्मेन के रूप में किस बैंक का तो वो है एक्सिस बैंक और एक्सिस बै का टैग लाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी कभी-कभी एक्जाम में आपको टैग लाइन से भी पूछेगा तो ये भी आपको याद करना बहुत जरूर ही है चलो देखते हैं अगला जो क्वेशन हमारे साब में निकल कर आ रहा है वो ये है हाल ही में PLOS बाइलोजी में परक आपको मैं बता दूँ इसका जो एंसर है वो है मलेशिया जो मलेशिया है वो नंबर वन पर है और पूरे धरती पर 84 परतिसत यानि जितने धरती पर प्रजातिया है उसका 84 परतिसत सिर्फ कहां पर है तो सिर्फ मलेशिया में है इसके कारण ये रैंक वन पर है अब आपके म और मलेशिया का जो capital है वो क्या है कॉलालामपूर और वहाँ जो currency जो मुद्रा इस्तमाल की जाती है वो की जाती है मलेशियन रिंगिट तो ये भी आप लोग याद रखेगा आपके exam के point of view से बहुत बहुत important है सारे जो important तर्थ बता रहा हूँ ये सारे ठीक है चलो अगला ज जूबली scholarship से सम्मानित किया गया है यानि किस country के जो topper है 200 topper students को golden जूबली scholarship के द्वारा नवाजा गया है प्रुसकार दिया गया है इंडिया के तरब से किस देश का नेपाल सिरी लंका बांगादेश या माल्दिफ तो इसका जो answer है वो है हमारा नेपाल बिल्कुल नेपा पर talent की कोई कमी नहीं है यसे आपको पता है जो राम देव है उनके जो partner है जिनके वाजे से पतंजली खड़ा है यानि बाल किसनन वो भी जो है आपके नेपाल के ही है तो नेपाल में talent की कमी नहीं है जो topper 200 student है उनको golden jubli scholarship जो है भारत के द्वारा दिया गया है वो कहा के ह वो नेपाल के है total 200 student अगला जो प्रस निकल कर हमारे सामने आ रहा है वो ये आ रहा है हाली में 2019 विस वर्ल्ड किडिनी डे कम मनाया गया है ये आपका प्रस नहीं तो ये जो इसका answer होगा वो होगा 14 मार्च और एक बात 2019 में वर्ल्ड किडिनी डे का जो बिसे है जो theme है वो क पता होना चाहिए तो मैं एक बार अच्छे से बोल दे रहा हूँ आप लोग याद रखिएगा 2019 का वर्ल्ड किडिनी डे का जो विसे है जो theme है वो यह है कि किडिनी health for everyone everywhere क्या मैंने बोला किडिनी सभी के लिए है सभी जगा किडिनी health for everyone everywhere ठीक है चलो अगला जो प्रस नहीं हमारे सामने हैं वो यह है किस सराज में भगवान अयप्पा मंदिर में सब्री माला का वार्षिक उस्व हाली में सुरू हुआ है और एक क्वेसन और यह जो मंदिर है ना यह बहुत जादा trending में हैं बहुत अक्सर अभी कुछ दिन पहले news में था तो आपको बताना है यह जो उस्व है वो को किस सराज में मनाया जा रहा है या आप ऐसे भी इस question को connect कर सकते हैं कि जो सब्री माला मंदिर है वो कहां पर है अगर यह भी पता है तो आप answer दे पाएंगे बिल्कुल इस question का तो जो सब्री माला है वो केरला में है और वहां के CM कौन है पीनाराई बिजयन औ और क्यापिटल कौन है वहां का जो राजधानी है वो क्या है तिर्वेंदरम पूरम और एक बात मैं आपको बता दूँ जो यह सब्री माला है न यह सब्री माला किस भगवान का मंदिर है तो यह भी याद रखिएगा जो सब्री माला मंदिर है केरला में यह भी भगवान का मंदीर है, ठीक है, चलो, अगला जो question हमारे सामने निंकल कर आ रहा है, वो यह आ रहा है, BCCI में किरकेट परसासन के बिवादों को सुलजाने के लिए जो मिडियेटर के रूप में Supreme Court में किसे निउक्त किया गया है, यह आपको बताना है, उनका नाम क्या है, जो कमेटी बनाई गई है, जो मिडियेटर बनाई गया है, कि जितने भी जो problem है BCCI को लेकर उसका जो problem निकालेगा, जो solve करेगा, उस कमेटी का head को किसे बनाई गया है तो वो बनाई गया है PS नरसिम्मा को, ठीक है किनको बनाई गया है तो वो है आपका PS नरसिम्मा, ठीक है अगला जो question हमारे सामने निकल कर आ रहा है, वो ये है कि कौन सा रास्ट, जल्द ही भारत में 6 परमाड़ उज्रा सयंत्र स्थापित करेगा, इसका मतलब कौन सा वो कंट्री है कि बहुत जल्द, इंडिया में 6 nuclear power plant बैठाने जा रहा है कौन सा देश है ये तो इस देश का नाम है आपका US, यानि United State of America और US का जो currency है वो क्या है, तो वहाँ पर जो इस्तमाल होता है, वो होता है dollar, और United State dollar, और वहाँ का जो capital है, जो वहाँ का रजधानी है, वो है Washington DC, और Washington DC ये भी बता दू, ये WHO World Health Organization का भी headquarter है, ये सब याद रखेगा, और राष्टपती कौन है वहाँ के सभी को पता है maximum students को पता है कि Donald Trump अब ये थे important current affair, आपका कब का, 15 March का और इसका PDF सारा का सारा आपको मिल जाएगा, सकसिसकी 98, dot इनसे जाकर डाउनलोड कर लीजेगा और एक बार और आप लोग class का timing देख लीजेए, जिनों ने class मिस किया है, चैनल जैसे ही open करेंगे, सकसिसकी 98, तो देखेंगे हर एक topic का playlist बना कर मैंने आप लोगों के लिए रख दिया है ताकि आपको video को खोजने में problem ना हो open करेंगे तो math का playlist बना हुआ है reasoning का बना हुआ है gk का बना हुआ है और current affair का भी बना हुआ है और जो अभी आपका exam आने वाला है group D का, उसके लिए दो तीन teacher आप लोगों के लिए नए मिलेंगे और सारे के सारे teacher experienced है वो कही ना कही पढ़ाते हैं बहुत बड़े coaching center में तो वो चार पास जिनके अंदर आपको मिलेंगे पढ़ाते हुए और मेरा दिल बोलता है कि उनका experience आपके काम जरूर आएगा जैसे ही मेरा बात उनसे हो जाएगा आप सभी से बहुत जल्दी उनको मिलाओंगा और बहुत जल्द सो जितने भी मेरे भाई बेंद देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत good morning आपका दिन बहुत अच्छा हो और आपने साथ साथ आपके परिवार का भी ख्याल रखिएगा चलिए